नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे सुमेरियाई सभ्यता की, जो दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यताओं में से एक है। सुमेरियाई सभ्यता मैसोपोटामिया के क्षेतर में फली फूली, जिसे आज हम इराक के रूप में जानते हैं। यह सभ्यता लगभग 4,500 इसा पूर्व में विकसित हुई और इसने कई आधुनिक शहरों की नीव रखी। सुमेरियाई लोग क्रिशी पर निर्भर थे और उन्होंने सिंचाई की विधाओं में काफी महारत हासिल की थी। उनकी भाषा सुमेरियन दुनिया की सबसे पुरानी लिखित भाषाओं में से एक है। सुमेरियाई लोगोंने कीलाकार लिपी का आविशकार किया जो पत्थरों पर खोदी जाती थी। यह सभ्यता विज्ञान, गनित और खगोल विद्या में भी अग्रणी थी। सुमेरियाई लोग समय को मापने के लिए एक विशेश कैलेंडर का इस्तेमाल करते थे। उन्होंने पहिया, प्लाव और नावों का भी आविशकार किया जिससे उनके व्यापार में बड़ी मदद मिली। वहीं उनकी धार्मिक मान्यताएं भी काफी विकसित थी। उनके देवता उनकी प्राकृतिक और सामाजिक व्यवस्था का हिस्सा थे। सुमेरियाई समाज में पुरोहित, राजा और आम नागरिकों की अलग-अलग भूमिकाएं थी और सभी का अपना महत्व था। इस सभ्यता का पतन लगभग 2000 इसा पूर्व हुआ लेकिन उसके द्वारा छोड़ी गई विरासत आज भी हमारे बीच है। उम्मीद है आपको सुमेरियाई सभ्यता के बारे में जानकर अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।